Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन जी को आगे बता रहे हैं कि भौतिक जगत के प्राणी की बुद्धि कैसे नष्ट होती है। इंद्र विषयों का चिंतन करते रहने से उनमें आसक्ति उत्पन्न हो जाती है और आसक्ति से काम और काम से क्रोध उत्पन्न होता है। इसके बारे में भगवान श्री कृष्ण और आगे वर्णन कर रहे हैं। चलिए इससे सुनते हैं। आज हम तिरसठवां श्लोका करेंगे। तिरसठवां श्लोका। क्रोधात् भवति सम्मोह, सम्मोहात् स्मृति विभ्रमः, स्मृतिभ्रंशात् बुद्धिनाशः, बुद्धिनाशात् प्रणश्यति। अर्थात क्रोध से पूर्ण मोह उत्पन्न होता है और मोह से स्मरण शक्ति का विभ्रम हो जाता है। जब स्मरण शक्ति भ्रमित हो जाती है तो बुद्धि नष्ट हो जाती है और बुद्धि के नष्ट होने पर मनुष्य भवकूप में पुनः गिर जाता है। अब अनुवाद के अनुसार, जैसा कि पिछले श्लोका में हमने जाना था कि भौतिक संसार में इंद्रियों का वेग बहुत ही प्रबल है और ये मनुष्य को आसक्ति, काम और क्रोध में फंसाती है। क्रोध से मोह उत्पन्न होता है और मोह आने से सारी स्मरण शक्ति का विनाश हो जाता है और जब स्मरण शक्ति भ्रमित हो जाए तो बुद्धि भी नष्ट हो जाती है और बुद्धि नष्ट होने से मनुष्य फिर से भव बंधन में फंस जाता है। इसलिए कहते हैं ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि। जब बुद्धि विपरीत दिशा अर्थात भौतिक संसार में लग जाए तो विनाश ही होता है। सही दिशा ही कृष्ण भावनामृत है, जिससे मनुष्य जान जाता है कि प्रत्येक वस्तु का उपयोग भगवान की सेवा के लिए ही किया जाना चाहिए। जैसे कोई व्यक्ति भगवान को भोग भक्ति भाव से अर्पित करता है तो भगवान उनको स्वीकार करते हैं और वही भोग प्रसाद के रूप में परिवर्तित हो जाता है, जिससे भक्त का कृष्ण भावनामृत में विकास होता है। लेकिन अब भक्त इसे केवल पदार्थ के रूप में तिरस्कार करता है, जिससे वह भव बंधन में आ फंसता है। आज का सुविचार, जो व्यक्ति इंद्र विषयों का चिंतन नहीं छोड़ता उसे तो भौतिक संसार में सुख दुख भोगने के लिए आना ही पड़ेगा, क्योंकि उसके मन में अभी भी कृष्ण बसे ही नहीं है। लेकिन जिस भक्त ने भगवान के चरणों का आश्रय ले लिया है उसे अपनी इंद्रियों पर नियंत्रित करना अपने आप आ जाएगा और धीरे-धीरे उस पर इंद्रियों का प्रभाव ही खत्म हो जाएगा।
और वो केवल तभी संभव है जब हम भगवान से जुड़े। और भगवान से जुड़ने के लिए हमें क्या करना चाहिए? जी हाँ, जप करते रहिए और बोलते रहना चाहिए, Hare krishna Hare krishna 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, और खुश रहिए। इसी के साथ भगवद गीता यथारूप का तिरसठवां श्लोका पूरा हुआ। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और हमेशा खुश।
खुश रहिए। Hare krishna. जय श्रील प्रभुपाद।